रोतक में समिधा निर्माता बाबा भीम राव अमबेटकर की 25 वी जेयनती को लेकर तयारियां जोर पर है हर्याना मिशुन नेकता संकर्ष समिति की अध्याक्ष कानता अलार्या की देखरेक में तयारियां चल रही है इस मौके पर एसल ग्रूप के चेर्मेन डॉक्टर सुभास चंद्रा मुखे आतिती होंगे भारत की राजनीती में अगला हफ्ता बाबा साहिब भीम राव अमबेटकर के नाम रहने वाला है 11 अप्रेल से लेकर 14 अप्रेल तक लगातार उनकी याद में देश भर में कारक्रम होने वाले है और इसी के दहत हर्याना मिशन एकता संगर्श रमिति की अध्यक्ष कानता अलाडिया सम्विधा निर्माता बाबा भीम राव अमबेटकर के 125 जैनती की तयारियों में जूटी हुई है 12 अप्रेल को रोतक में बाबा साहिब की 125 जैनती बड़ी ही धूंधाम से मनाने की तयारी की जा रही है 12 अप्रेल को रोतक में होने वाले इस कारक्रम में एसल क्रूप के चेर्मेन डॉक्टर सुभाष चंद्रा मुख्य अतिति होंगे सुभा दस बजे डॉक्टर सुभाष चंद्रा संविधान निर्माता बाबा भीमराव अंबेटकर की पृतिमाँ पर माले आर्पन करेंगे जिसके बाद कारक्रम रोतक की शुव धर्मशाला में शुड़ो होगा जहां बादा साहिब की 125 जैनती के मौके पर 125 किलो का केक काटा जाएगा इस दौरान डॉक्टर सुभाष चंद्रा भीमराव अंबेटकर पर अपने विचार रखेंगे में 12 अप्रेल को बाबा साहब की जैनती मनाने का कारेकरम रखा है जिसमें बड़े ही कुशी और गरव की बात है कि मेडिया समराट मेडिया मुगल कहे जाने वाले और इस देश को मेडिया जगत में नहीं पैचान देने वाले समाज के दलतों और वंचितों के लिए बाबा भीन राव अंबेटकर ने एक लबी लड़ाई लड़ी है राष्टों के विकास में बाबा साहिब का एक बड़ा युगदान रहा है 125 वी जैटी उस महामानव की जिनोंने हम सब गरीकों को जीना सिखाया जनालत के जिवन से हमें भार निकाला और आज इस देश में हम सिर उचा करके नजर में नजर मिला कर जो बात कर सकते हैं वो सब बेस वाइस के लिए गोरों की बात है खास कर पूरे दलित समाज के लिए गोरों की बात है बाबसाहिब पर कांता अलाडिया पहले भी कई कारकरम कर चुकी है और इस बार भी उन्हें पूरी उम्मीद है कि बाबसाहिब की जहनती पर बड़ी संख्या में लोग पहुचेंगे क्योंकि सम्विधान दिर्माता भीमराव अंबेट कर राष्टरवादी सोच के धनी थे और समाज की पीड़ी के लिए उनका व्यक्तित्व प्रेणा दाई है राजटाकिया जी मीडिया रोह तक